तो आज हम आप लोगों को Electric field lines और Electric field के बारे में नॉलेज देने वाला हूँ। जल्दी जल्दी से हमारे साथ जुड़ जाइए और तुरंत ही हम लोग इसको कंप्लीट करते हैं। Electric field and electricfieldlines को ध्यान से देखिए, क्लास ट्वेल्थ के लिए इंपॉर्टेंट है और इससे क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट रहते हैं। आप लोग के डिमांड के बेसिस पे मैं कुछ काम किया हूँ। इस बार मैं राइटिंग से लिख लिख के नहीं बताऊंगा, आप लोगों को बोरिंग लग रहा है, ठीक है। आप लोग के बेसिस पे, आप लोग के फीडबैक के बेसिस पे मैं इस बार सुधार करके बेहतर से समझाने का प्रयास करता हूँ। हंड्रेड परसेंट आपको समझ आएगा, लेकिन डेरिवेशंस में कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, क्योंकि डेरिवेशंस तो हमारा हाथ का है और मैं आपको डेरिवेशंस हंड्रेड परसेंट सिखा के रहूंगा। फिलहाल कुछ थ्योरी पढ़ते हैं Electric field lines और Electric field में क्या-क्या फर्क है उसके बारे में मैं बताऊंगा। शुरुआत हम लोग करते हैं Electric field से। Electric field क्या है, Electric field कहाँ जन्म लेगा, नाम से ही पता चल जा रहा है। Electric field charge के अराउंड जन्म लेगा। कोई भी चार्ज रहेगा, उसी चार्ज के चारों तरफ एक इफेक्ट होगा, एक प्रभाव होगा, एक अपना जो होता है सराउंडिंग फोर्स होगा, जिससे किसी दूसरे फोर्स को रिपेल करने की क्षमता हो, किसी दूसरे चार्ज को भगाने की क्षमता हो, किसी दूसरे चार्ज को अट्रैक्ट करने की जो फोर्स आता हो, अट्रैक्शन आता हो, इफेक्ट आता हो, इसी को कहते हैं Electric field. अब मैं इसको डिस्कस करता हूँ। Electric field क्या है? ये Electric field वेक्टर फील्ड होता है, वेक्टर क्वांटिटी होता है। Electric field ई से दिखाया जाता है, वेक्टर ई से दिखाया जाता है। तो Electric field जो होता है एक वेक्टर फील्ड होता है। Electric field क्या होता है? तो Electric field एक वेक्टर फील्ड होता है जो इस नेचर में बनता है किसी चार्ज पार्टिकल के द्वारा। याद रखिएगा, किसी चार्ज पार्टिकल के द्वारा नेचर होता है, वेक्टर फील्ड होता है। Electric field कहाँ बनेगा? तो किसी चार्ज के सराउंडिंग, चारों तरफ। Electric field का एक प्रकार का प्रभाव है जो सराउंडेड होता है कहाँ पे? कोई चार्ज के चारों तरफ। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं मेरे पास ये चार्ज है, अब इसके चारों तरफ ही एक प्रकार का प्रभाव होगा जो किसी दूसरे चार्ज को या तो रिपेल कर देगा। जैसे मान लेते हैं एक चार्ज इसके फील्ड में आया तो या तो इसको सेम सेम नेचर है तो रिपेल करके भगा देगा, और अपोजिट नेचर है तो अट्रैक्ट कर लेगा। तो यही बोल रहा है कि एक प्रकार का ये प्रभाव है, एक प्रकार का प्रभाव है उसके चारों तरफ, चार्ज के चारों तरफ जो अनदर चार्ज को प्लेस करते हैं उस फील्ड में, Electric field में, उसी गिवन चार्ज में तो हम पाएंगे कि वो एग्जर्ट कर रहा है एक फोर्स। ये चार्ज हमने इस पे लाया ना, तो ये फोर्स एग्जर्ट करेगा, और यही फोर्स जो एग्जर्ट करेगा, जिसकी वजह से वो फोर्स एग्जर्ट करेगा, उस प्रभाव को हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं? Electric field कहते हैं। Electric field is an influence of a given charge system surrounding by the other charge system. मतलब कहेंगे कि दूसरा चार्ज सिस्टम इसमें आएगा तो अपना फील्ड को एब्जॉर्ब करेगा। लेकिन आप याद कीजिए, क्या कोई अपना फील्ड को एब्जॉर्ब कर पाएगा? नहीं। जैसे मान लेते हैं मैं चार्ज हूं, क्या मैं किसी दूसरे, हमारे चारों तरफ जो फील्ड है वो मेरा फील्ड है, मेरा प्रभाव है, इसके अगल बगल में अगर कोई दूसरा फील्ड आता है तो वो अपना फील्ड को, मेरा फील्ड को एब्जॉर्ब करेगा, मेरा फोर्स को एब्जॉर्ब करेगा। जस्ट इसी प्रकार से किसी चार्ज के चारों तरफ कोई फील्ड प्रोड्यूस करवा देता है, एक प्रभाव होता है जो किसी दूसरे चार्ज पे दिखता है। अगला पॉइंट, ये प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन को फॉलो करता है। इसका मतलब वेक्टोरियल ऐड को फॉलो करता है। प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन का मतलब होता है वेक्टोरियल ऐड को फॉलो करना। फॉर एग्जाम्पल, एक Electric field अगर इधर गया और दूसरा Electric field अगर इधर गया तो नेट Electric field इधर जाएगा, E net. This concept is known as principle of superposition. अगर किसी भी दो वेक्टर का रिजल्टेंट एक नया वेक्टर के रूप में दिखाई देता हो तो ये प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन को फॉलो करता हो। यही बोल रहा है electric field principle of superposition को फॉलो करता है। अगला पॉइंट है, Electric field जो होता है अपना फील्ड को कभी एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा। जैसे मान लीजिए हम एक चार्ज सिस्टम है, हम क्या किसी, हम अपने ही फील्ड को एब्जॉर्ब कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। जब तक कोई दूसरा चार्ज हमारे फील्ड में नहीं आ पाता है, नहीं आता है, तो हम, हम भी फील्ड नहीं एब्जॉर्ब कर पाएंगे, फोर्स एब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगे, वो भी मुझे अप-, मेरा फोर्स एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा, वो अलग-अलग फील्ड में है। लेकिन अगर दोनों हमारे फील्ड में वो आ जाता है, दोनों क्लोजली रह जाता है, तो हम कह देंगे, क्या कह देंगे कि Electric field जो होता है एक अपने फील्ड में एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है, वो किसी दूसरे चार्ज सिस्टम आता है तो वो अपना फील्ड को एब्जॉर्ब करवाता है इसको, और इसका फील्ड को वो एब्जॉर्ब करता है। अभी पीछे हमने बताया, अगर मल्टीपल चार्ज सिस्टम के केस में Electric field निकालना हो तो याद रखना वेक्टोरियल फॉर्म में ऐड किया जाता है, चाहे हजारों हजार Electric field क्यों ना हो, उसे वेक्टर के रूप में ही जोड़ना है। मैथमेटिकली जब हम देखेंगे तो Electric field एक प्रकार का फोर्स है, force per unit charge, force per unit charge, force per unit charge, ये फॉर्मूला वीवीआई है, आप इसे रिमेंबर कर लीजिएगा, बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट है। फोर्स पर यूनिट चार्ज होता है Electric field का फॉर्मूला, यही लिखा हुआ है, इसको यहां से electric force per unit charge, Electric force per unit charge, electric force per unit charge क्या कहलाता है? Electric field कहलाता है। जैसे मान लेते हैं यहाँ कोई क्यू चार्ज है, प्लस चार्ज, प्लस चार्ज जो Electric field की ओर उधर फोर्स, इस पॉइंट पी पे हम देखेंगे तो इसके चारों तरफ एक फोर्स लगेगा और यही प्रभाव जो होता है Electric field को दर्शाता है। तो कैसे निकालोगे? इस फोर्स में से इस चार्ज को हम डिवाइड कर देंगे, जहां कहीं भी निकालना हो वहां उस पॉइंट पे एफ फोर्स मानेंगे, उसी फोर्स में से चार्ज को हम डिवाइड कर देंगे, तो ये कहलाता है मेरा, क्या कहलाता है? Electric field कहलाता है। इसी तरह से एक पॉइंट नॉट पॉइंट, यहाँ पे क्यू को हमेशा क्या करना है? साइन के साथ रखना है। यहाँ पे क्यू जो है साइन के साथ रहेगा, यहाँ पे क्यू साइन के साथ रखना है। क्यू को अगर प्लस साइन लेंगे तो F, देखो F is equal to क्या हो जाएगा, F को इधर रहने दीजिए, Q को इधर भेज दिए, तो क्या हो जाएगा Q into E। मतलब है अगर Q को प्लस लेंगे तो F और Q same direction में चला जाएगा, और अगर Q को नेगेटिव लेंगे तो F और Q opposite direction में चला जाएगा। ये हो सकता है। इस तरह से हम क्या सीखे, ये सीखे कि F charge अगर सेम रहता है, प्लस चार्ज रहता है, प्लस चार्ज का टेंडेंसी किधर रहेगा, जिधर Electric field जाएगा उधर ही प्लस चार्ज जाने वाला है, क्योंकि और नेगेटिव साइन लेते हैं Q का तो Q negative होगा तो जिधर Electric field lines जाएगा और उसके अपोजिट जो है चार्ज का मूवमेंट होता है नेगेटिव चार्ज का। तो अगला पॉइंट में यही देखने वाला कि अगर चार्ज का साइन पॉजिटिव लेते हैं तो क्या होता है कि फोर्स और Electric field क्या हो जाता है, इलेक्ट्रिक फोर्स और Electric field जो होता है सेम पैरेलल हो जाता है, सेम डायरेक्शन। तो electric field and electric force same direction में जाता है। तो इसका मतलब हुआ, इसका मतलब हुआ कि पॉजिटिव चार्ज के पास एक अपना टेंडेंसी होता है कि वो हमेशा Electric field के डायरेक्शन की ओर जाएगा। पॉजिटिव चार्ज का टेंडेंसी होता है Electric field के डायरेक्शन की ओर जाएगा। लेकिन यही क्यू चार्ज अगर नेगेटिव ले लेते हो तो फोर्स जो होता है पैरेलल तो होगा लेकिन अपोजिट डायरेक्शन। जैसे Electric field lines इधर जाएगा तो आपका इलेक्ट्रिक फोर्स इधर लगेगा, मतलब नेगेटिव चार्ज इधर मूव करेगा। तो पैरेलल तो होगा लेकिन नेगेटिव चार्ज जो होता है टेंडेंसी होता है, नेगेटिव चार्ज का टेंडेंसी होता है हमेशा अपोजिट जाना डायरेक्शन ऑफ Electric field. जिधर Electric field जाएगा, Electric field अगर इधर जा रहा है तो पॉजिटिव चार्ज बोलेगा भैया मैं भी इधर ही चलूंगा, लेकिन Electric field अगर इधर जा रहा है, Electric field अगर इधर जा रहा है तो नेगेटिव साइन बोलेगा भैया मैं आपके अपोजिट चलने वाला हूं, अपोजिट चलेगा नेगेटिव चार्ज Electric field का।
ऐसा कुछ पॉइंट्स है। अगले पॉइंट्स की ओर चलते हैं तो क्या बोल रहा है, एस आई यूनिट किसका, Electric field का। तो आप जानते हैं एफ इज इक्वल टू होता है, ऐसे निकालो ऐसे निकालो, ई इक्वल टू होता है एफ बाई क्यू, और एफ का होता है न्यूटन, एफ का होता है न्यूटन और क्यू का होता है Coulomb. तो इसका यूनिट क्या हो जाएगा, न्यूटन पर Coulomb, न्यूटन पर Coulomb. एक यूनिट ई इक्वल टू होता है पोटेंशियल ग्रेडियंट से minus D V by D R. V मतलब होता है भैया वोल्ट और आर होता है मीटर, इसलिए दूसरा यूनिट क्या हो जाएगा, दूसरा यूनिट हो जाएगा वोल्ट मीटर। ये देखो वोल्ट पर मीटर, ये दो यूनिट है, ये दोनों भी भी आई है भैया, याद कर लीजिएगा, बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट है। डायमेंशनल फार्मूला का बात किया जाए तो ये देखो डायमेंशनल फार्मूला यहीं से निकलेगा, कहाँ से निकलेगा, वहां से। जैसे न्यूटन है, यहाँ से भी निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। न्यूटन है, न्यूटन का होता है M L T minus two, और नीचे क्या है भैया Coulomb, Coulomb का होता है ए टी। आप इसे सॉल्व करोगे तो एम का एम है, एल का एल है, यहाँ टी टू है, ये टी ऊपर जाएगा नेगेटिव पकड़ लेगा और ये हो जाएगा क्या माइनस का टी, और ए नीचे है ऊपर जाएगा ए माइनस वन। तो ये भी भी वी आई है, इसे भी आप याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। डायमेंशनल फार्मूला Electric field का ये है, और यूनिट है न्यूटन पर Coulomb और वोल्ट पर मीटर होता है। यहाँ तक बातें क्लियर है, किसी प्रकार का दिक्कत नहीं है। अब हम लोग Electric field के बारे में और बातें जानता हूँ, जैसे हाँ Electric field का इतना कंसेप्ट पढ़ने के बाद मैं Electric field lines को डील करता हूँ। Electric field लाइन भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपके सिलेबस के लिए। अब इससे भी मार्क आने लगा है। Electric field lines का तीन या चार प्रॉपर्टी पूछता है लिखने के लिए, दो तीन नंबर में आ जाता है, इसलिए ध्यान से देख लीजिए। Electric field लाइन को साफ साफ बताएंगे। जैसे देखो Electric field lines, इसको जो सबसे पहले अपनी बातों में रखा उसका नाम था फैराडे। फैराडे ने ही Electric field lines को डिस्कस किया। अब देखो फील्ड फील्ड हम बोल रहे थे, क्या उस फील्ड को बता पाएंगे, उस फील्ड को रिप्रेजेंट कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। तो उसको कोई रिप्रेजेंट करेगा। पॉजिटिव चार्ज जो होता है फील्ड के अकॉर्डिंग चलता है, Electric field के साथ चलता है, ठीक है मानते, लेकिन उसको रिप्रेजेंटेशन कौन करेगा? तो फैराडे आया और पॉजिटिव चार्ज का टेंडेंसी बताया कि वो फील्ड के अलोंग चलता है। अब फील्ड के अलोंग चलता है तो पॉजिटिव चार्ज का टेंडेंसी होता है फील्ड के अलोंग, उसको उन्होंने रिप्रेजेंट किया और उसी रिप्रेजेंटेशन को बोलते हैं Electric field lines. तो देखो Electric field lines को फैराडे ने बताया।
Electric field lines जो होता है एक हाइपोथेटिकल लाइंस होता है, ये काल्पनिक लाइंस होता है, ये इमेजिनरी लाइंस होता है, इसको माना जाता है, ये होता नहीं है, बस पॉजिटिव चार्ज को ऐसे फैलाता है और नेगेटिव चार्ज ऐसे खींचता है, ऐसा रिप्रेजेंट किया जाता है, वेक्टर के रूप में दिखाया जाता है। चलो, Electric field lines एक वेक्टर लाइन होता है और हाइपोथेटिकल लाइन होता है, which represent electric field diagrammatically, मतलब है Electric field को ही डायग्राम के रूप में दिखाना है। Electric field जो हमने पीछे पढ़ाया, क्या उसको हम रिप्रेजेंट कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। तो Electric field को ही रिप्रेजेंट करने के लिए, Electric field को ही रिप्रेजेंट करने के लिए Electric field lines को उन्होंने दिखाया, फैराडे ने अच्छे से दिखाया है। तो यही है Electric field लाइन को, Electric field को डायग्राम के रूप में दिखाना, उसी हाइपोथेटिकल लाइन को Electric field lines कहते हैं। कुछ स्पेशल प्रॉपर्टी बताता हूं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान से देखिए, आपको समझ में आ जाएगा। Property of electric field lines, electric field lines का प्रॉपर्टी क्या होता है? Electric field lines भैया, Electric field lines जो होता है ओरिजिनेटेड होता है, फैलता है कहाँ? पॉजिटिव चार्ज बोलता है कि मैं Electric field lines को फेंकता हूं, फैलाता हूं, मैं पॉजिटिव चार्ज हूं, मैं, मैं Electric field lines को फैलाऊंगा। लेकिन यहीं पे, यहीं पे नेगेटिव चार्ज बोलता है कि तुम फैला रहे हो ना electric field lines, positive charge electric field lines को फैलाता है ना पॉजिटिव चार्ज, तो नेगेटिव चार्ज बोलता है कि मैं इस Electric field lines को एब्जॉर्ब करता हूं, तो ये टर्मिनेट करता है। इसी वर्ड को यहां लिखा हुआ है, electric field lines positive charge जो होता है पॉजिटिव चार्ज से ओरिएंटेड होता है, लेकिन नेगेटिव चार्ज में टर्मिनेट होता है। ये देखो पॉजिटिव चार्ज है, ये देखो पॉजिटिव चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज से Electric field lines जो होता है, Electric field lines ओरिजिनेट हो रहा है। ये देखो नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज में Electric field lines क्या होता है, Electric field lines इसकी ओर आ रहा है, टर्मिनेट हो रहा है। ये था Electric field lines का स्पेशल पॉइंट्स। दूसरा पॉइंट है Electric field lines कहां से होता है, तो आप देख ही सकते हो पॉजिटिव ओरिएंट होता है, नेगेटिव टर्मिनेट होता है, तो डायरेक्शन किधर जाएगा, पॉजिटिव टू नेगेटिव। तो यही लिखा हुआ है कि Electric field lines जो होता है हमेशा डायरेक्शन उसका क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज से लेके negative charge. Electric field lines positive charge से नेगेटिव चार्ज की ओर जाता है। ये देखो पॉजिटिव चार्ज, ये है नेगेटिव चार्ज, पॉजिटिव चार्ज से नेगेटिव चार्ज की ओर डायरेक्शन होता है Electric field lines का। यहां तक क्लियर है, आगे चलते हैं। अब देखो ध्यान से, ये है मेरा electric field lines. Electric field lines continuous होता है, याद रखिएगा। यहां हमने डिसकंटिन्यूअस दिखाया है, बट Electric field lines जो होता है वो कंटिन्यूअस होता है। अब देखो ये है Electric field lines, इसमें कहीं भी टेंजेंट ड्रॉ कर दे, चाहे यहां कर दो, चाहे यहां कर दो, चाहे यहां कर दो, कहीं भी हम टेंजेंट ड्रॉ करेंगे तो उसी पॉइंट पे Electric field का डायरेक्शन बता देगा। जैसे देखिए अगर हम ड्रॉ करते हैं टेंजेंट Electric field पे, Electric field lines पे अगर हम टेंजेंट ड्रॉ करते हैं तो it will give the direction of electric field. तो उसी पॉइंट पे, जैसे यहाँ हमने टेंजेंट ड्रॉ किया, इसी पॉइंट पे यहाँ हमने पॉइंट ड्रॉ किया टेंजेंट, तो इसी पॉइंट पे Electric field का डायरेक्शन दे देगा, Electric field का डायरेक्शन दे देगा, Electric field का डायरेक्शन दे देगा। कहीं भी टेंजेंट ड्रॉ करता है Electric field लाइन पे, तो उसी पॉइंट पे वो Electric field का डायरेक्शन दे देगा। ये यहाँ तक क्लियर है। आगे बातें करता हूँ, दो Electric field lines कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करता है। दो Electric field lines, two electric field lines never intersect each other. Why, क्यों नहीं करता है? क्योंकि देखो, अगर मान लेते हैं ये है Electric field lines 1, ये Electric field lines 2। अब मान लो कि ये दोनों आपस में इंटरसेक्ट किया तो एक ही पॉइंट पे दो डायरेक्शन मिल जा रहा है Electric field का। Electric field का दो डायरेक्शन है, एक डायरेक्शन Electric field इधर है, एक अब, अब हम जानते हैं कि Electric field कंटिन्यूअस होता है, और एक, एक पॉइंट पे एक ही डायरेक्शन हो सकता है। अब यहाँ डबल डायरेक्शन मिल जा रहा है, इसलिए दो Electric field लाइन कभी भी एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करेगा। यही लिखा हुआ है, two electric field lines never intersect each other, एक दूसरे को काटता नहीं है। ऐसा इसलिए होता है, अगर मान लेते हैं कि इसको हम कटवा देते हैं तब हम पाएँगे कि एक ही पॉइंट पे, एक ही पॉइंट पे, वन पॉइंट पे Electric field का दो डायरेक्शन हमको मिल जाएगा, जो कि ये संभव नहीं है। इसलिए two electric field lines never intersect each other, कभी एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं कर सकता है। आगे हम बातचीत करते हैं, Electric field lines जो होता है कंटिन्यूअस लाइन होता है। कुछ ही देर पहले बताए हैं, पॉजिटिव चार्ज से ओरिएंटेड होकर नेगेटिव चार्ज की ओर टर्मिनेट होता है। लेकिन ये अब बोलेंगे कि ये सब छोड़ दिए, तो नहीं, ये भी है, ये भी कंटिन्यूअस है। ये सारा लाइंस जो होता है कंटिन्यूअस लाइन होता है। याद रखिएगा, Electric field lines हमेशा कंटिन्यूअस लाइन होता है, कभी डिसकंटिन्यूअस नहीं हो सकता। अगर पॉजिटिव चार्ज से ओरिएंटेड हो गया तो नेगेटिव चार्ज में टर्मिनेट होगा। इस तरह से ये कंटिन्यूअस फॉर्मेशन करता है, Electric field lines continuous होता है। आगे हम डिस्कस करेंगे कि number of electric field lines produce by point charge. मान लेते हैं कि कोई पॉइंट चार्ज क्यू क्यू है और ये जो है क्यू वन चार्ज है, ये है क्यू टू चार्ज। अब दोनों में कौन Electric field lines ज्यादा कौन फैलाएगा, तो जिसका मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा, जिसका मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा उसमें Electric field lines की संख्या ज्यादा ओरिएंट होगा। याद रखिएगा, जिस चार्ज में Electric field lines, मतलब उसको नेगेटिव पॉजिटिव नहीं देखना, मैग्नीट्यूड में देखना, तो जिसका मैग्नीट्यूड ज्यादा रहता है वहाँ पर Electric field lines की संख्या ज्यादा मिलने वाला है। यहाँ ना पॉजिटिव देख रहे हैं ना ही नेगेटिव देख रहे हैं, बस उसके मैग्नीट्यूड को देख रहे हैं। तो जिसका मैग्नीट्यूड जितना ज्यादा होता है उसका Electric field lines की संख्या ज्यादा होता है, ये हमने बताया।
अगला पॉइंट, पॉइंट्स की ओर चलते हैं। Magnitude of electric field lines directly proportional to number of electric field lines. अब देखो ये, ये क्वेश्चन आया हुआ है और ये पूछता है, इसलिए ध्यान रखें कि जैसे ये है मान लेते क्रॉस सेक्शनल एरिया वन, ये है क्रॉस सेक्शनल, दोनों सेम एरिया है, जितना एरिया इतना उतना ये, लेकिन हमने इसको सामने रखा और इसको हमने दूर किया तो देखेंगे magnetic field lines, electric field lines की संख्या इधर तीन है, इधर एक ही Electric field lines, इसलिए ए वन एरिया में जो होता है मैक्सिमम Electric field lines है। यही लिखा हुआ है magnitude of electric field lines directly proportional to number of magnetic field lines. देखो number of electric field lines, कितना number of electric field lines है, तो यहाँ तीन है, यहाँ एक Electric field lines है पर यूनिट क्रॉस सेक्शनल एरिया, जितना हम उसमें जाएँगे उतना। एक एग्जांपल बताते हैं, जैसे यहाँ जो है एरिया, यहाँ का एरिया, यहाँ का एरिया, यह हमने तीन जगह एरिया कंसिडर किए। यहाँ पे देखोगे Electric field lines की संख्या तीन है, यहाँ पे भी तीन है, यहाँ एक है, तो ये दोनों Electric field सेम सेम है, दोनों Electric field की संख्या सेम है, इसमें Electric field की संख्या कम है, इसमें ई टू में Electric field की संख्या कम है। अगला क्वेश्चन, अगला पॉइंट, Electric field lines कभी भी क्लोज लूप नहीं बनाता है अगर वो चार्ज तो कंजर्वेटिव प्रॉपर्टी होता है, चार्ज से ही ना Electric field lines बनेगा, इसलिए कंजर्वेटिव अगर रहता है, कंजर्वेटिव में रहता है कौन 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 चार्ज, चार्ज अगर कंजर्वेटिव में है, जैसे मेटल्स वगैरह में है, तो कंजर्वेटिव फोर्स में, कंजर्वेटिव जो होता है, कंजर्वेटिव नेचर में कभी भी क्लोज लूप नहीं बनाएगा। Electric field lines कभी क्लोज लूप नहीं बनाएगा कंजर्वेटिव में, लेकिन non conservative electric field lines जो होता है क्लोज लूप बना सकता है। आगे पॉइंट्स, Electric field lines हमेशा परपेंडिकुलर होता है इक्विपोटेंशियल सरफेस और surface of conductor. Equipotential surface और सरफेस ऑफ कंडक्टर पे Electric field lines हमेशा परपेंडिकुलर होता है, इस बात को भी आप याद कर लीजिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आज हम लोग इतना कर लेते हैं। अब हम लोग कल से इलेक्ट्रिक फ्लक्स और गॉसेस थ्योरम और उसका एप्लीकेशन पढ़ने वाले हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। Coulomb`s law का एप्लीकेशन हमारे चैनल में मिल जाएगा, नहीं तो आपको Lsc Study, Lsc Study आप Play Store में जाइए, Lsc Study मारिए, ये हमारा अपना चैनल है, ये ऐप्स है, इसमें आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा, सारा डेरिवेशंस मिल जाएगा।